साथियों, प्रथम संतान का इंतजार हर एक दंपत्ति को रहता है, परंतु कई बार यह थोड़ा सा निराशाजनक हो जाता है। प्रथम संतान या प्रथम गर्भ जिसको कहें उसका पात कब होता है, कुंडली में इसका योग कैसे देखा जाता है। यदि किसी जन्म पत्रिका में, स्त्रियों की जन्म पत्रिका में यदि इस पंचम भाव का लॉर्ड या तो इस छठे भाव में जाकर के या इस ट्वेल्थ हाउस में जो कि व्यय भाव है, इन दोनों में से कहीं पर भी यदि विराजमान हो तो पहले गर्भ का पात होता है और वो स्त्री निराशा में, डिप्रेशन में अवश्य जाती है। हालांकि कई बार ये उसका स्वयं का डिसीजन होता है, लेकिन इसके साथ ही ये बात भी है कि जो दूसरी संतान है उसके लिए फिर इनको बहुत बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, प्रथम संतान का इंतजार किसको नहीं होता है, बल्कि ये कहा कि बेसब्री से होता है, क्योंकि वो प्रथम होता है, सबसे खास होता है, सबसे पहला होता है। लेकिन कई बार चाहे उसको दुर्भाग्य कहें या कोई और कारण कहें, तो जो प्रथम गर्भ है वो किसी ना किसी कारणवश गर्भपात का शिकार हो जाता है। कई बार ये डिसीजन स्वयं का होता है, पति पत्नी का होता है, और कई बार ये अनजाने में हो जाता है। तो हम ज्योतिष के माध्यम से ये स्पष्ट रूप से जान सकते हैं कि किसी जातिका की कुंडली में, किसी स्त्री की कुंडली में, किसी बहन की कुंडली में ऐसा कब निर्मित होता है। यदि आप भी उत्सुक हैं ये जानने के लिए तो यहाँ इस एपिसोड में हम इसके बारे में ही चर्चा करने जा रहे हैं। और यदि आप संतान पक्ष के किसी भी विषय में जानना चाहते हैं तो यहाँ आई बटन में हमने लिंक प्रोवाइड किया है संतान पक्ष की जो प्लेलिस्ट है, या आप यूट्यूब पर स्वयं सर्च कर सकते हैं Santan yog in kundli Acharya Chandrakant, तो आपके सामने पूरी लिस्ट आ जाएगी। तो साथियों, यहां पर हम एक एक करके बारह लग्नों की चर्चा करेंगे एक ही इस एपिसोड में। तो बहुत ही सारगर्भित और संक्षिप्त ये एपिसोड रहने वाला है। आप भी अपनी जो जन्म पत्रिका है वो लेकर के जरूर बैठ जाइए ताकि हम <clears throat> इसका जो विश्लेषण है वो कर सकें। तो साथियों, शुरुआत हम करते हैं मेष लग्न, और चूंकि ये गर्भपात जो है वो स्त्रियों का विषय है, स्त्री के शरीर से जुड़ा हुआ विषय है, इसलिए ये जितने भी उल्लेख हम करने जा रहे हैं ये बहनों की कुंडलियों पर लागू होता है, ये पुरुष की कुंडली के लिए नहीं है।
तो यदि मेष लग्न की जन्म पत्रिका है और मेष लग्न में जो संतान का कारक ग्रह होता है वो सूर्यदेव होता है। अब यदि सूर्यदेव इस छठे भाव में जाकर के विराजमान हो जाते हैं, मेष लग्न की यदि आपकी कुंडली है, एक नंबर से प्रारंभ हो रही है, सूर्यदेव यदि यहां पर फिर विराजमान हो जाएं या फिर वो जाकर के इस ट्वेल्थ हाउस में विराजमान हो जाएं और उस पर यदि सूर्य की दशा अंतर्दशा चल रही हो, ना भी चल रही हो, तो इस बहन को जो है वो पहली संतति का गर्भपात का सामना जो है वो करना पड़ता है। इसके साथ ही मैंने अभी आपको ये भी सूचित करना आवश्यक है कि प्रथम तो गर्भपात हो जाता है, लेकिन दूसरी बार जब इच्छित तौर पर ट्राई किया जाता है कि अब हमें संतान की आवश्यकता है, तब इनको बड़ी दिक्कत और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ठीक इसी प्रकार से साथियों, यदि वृषभ लग्न की किसी बहन की जन्म पत्रिका है तो पंचमेश हो गए उनके बुध, और बुध देव यदि जाकर के इस छठे भाव में, जो कि एक त्रिक भाव है, यहां विराजमान हो जाते हैं या इस ट्वेल्थ हाउस में जाकर के विराजमान हो जाते हैं, तो इनके साथ भी ये घटना, बल्कि दुर्घटना कहें, ये जरूर होती है कि इनको प्रथम संतान का गर्भपात कराना पड़ता है या कराने का ये डिसीजन ले लेते हैं। साथियों, बात करते हैं मिथुन लग्न की। यदि जन्म पत्रिका हो तो मिथुन लग्न में शुक्र जो है वो पंचमेश होता है। यहां थोड़ा सा हमें समझना एक और आवश्यकता है, क्योंकि यहां पर अपवाद की स्थितियां भी हैं। यदि शुक्रदेव इस जन्म पत्रिका में इस छठे भाव में विराजमान हो जाते हैं या इस ट्वेल्थ हाउस में, जो कि इनका स्वयं का भाव है, विराजमान हो जाते हैं, तो भी इनको प्रथम गर्भपात की स्थिति का सामना करना पड़ेगा। लेकिन यहां पर एक अपवाद है, यदि इन स्थितियों के साथ में ही जो बुध देव है उसकी कुंडली में अच्छी स्थिति है, श्रेष्ठ स्थिति है, मजबूत स्थिति है, तो ये विपरीत राजयोग घटित हो जाएगा। और यदि विपरीत राजयोग घटित होगा तो फिर इनको गर्भपात का इस प्रकार का सामना नहीं करना पड़ेगा, बल्कि जो प्रथम संतान है वो भाग्योदय कारक इनकी अवश्य होगी। साथियों, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हम अगले लग्न अर्थात कर्क लग्न के बारे में। तो ये रही आपके सामने कर्क लग्न की जन्म पत्रिका। और कर्क लग्न में कैसे ये सिद्धांत लागू होता है साथियों, कर्क लग्न में पंचमेश होते हैं मंगल देव, सेनापति हैं, रक्त के अधिपति हैं। तो यदि ये मंगल देव इस जन्म पत्रिका में इस छठे भाव में विराजमान हो जाए या इस ट्वेल्थ हाउस में वो विराजमान हो जाए, तो अपनी दशा अंतरदशा में वो प्रथम संतान का इस बहन के साथ में गर्भपात जो है उसको कराने का कार्य अवश्य ही कर देते हैं। साथियों, बात करेंगे हम अब सिंह लग्न के बारे में। यदि सिंह लग्न की किसी बहन की जन्म पत्रिका है और सिंह लग्न में गुरुदेव स्वयं जो है वो कारक होते हैं संतान के, पंचमेश हैं गुरुदेव बृहस्पति, और गुरुदेव यदि यहां इस भाव में विराजमान है तो इनको गर्भपात जो है उसका सामना अवश्य करना होता है प्रथम संतान के दौर में। और यहां पर भी यदि गुरुदेव विराजमान है तो यहां पर भी उनको इस प्रकार की स्थितियों का सामना पड़ेगा, भले ही गुरुदेव यहां पर उच्च राशि के ही क्यों ना विराजमान हो। साथियों बात करते हैं कन्या लग्न की जन्म पत्रिका। छह नंबर से यदि कोई जन्म पत्रिका प्रारंभ हो रही है, ये देखिए आपकी लग्न में ही छह नंबर का अंक लिखा है और पंचमेश यहां पर हो जाते हैं शनिदेव। यहां पर भी अपवाद की हम चर्चा करेंगे। यदि शनिदेव इस छठे भाव में विराजमान है या इस ट्वेल्थ हाउस में सूर्यदेव की राशि में विराजमान है तो ये प्रथम गर्भपात इनको अवश्य देता है। लेकिन यदि बुध देव की स्थिति यहां पर भी अच्छी है तो फिर पुनः वही विपरीत राजयोग घटित हो जाएगा और प्रथम संतान का किसी प्रकार का कोई गर्भपात नहीं होगा और वो भाग्योदय कारक और स्वस्थ रूप में आपके पास में अवश्य रहती है। साथियों बात करते हैं तुला लग्न की जन्म पत्रिका के बारे में। यदि किसी तुला लग्न की जन्म पत्रिका में शनिदेव जो कि पंचमेश हैं, साथियों तुला लग्न की इस जन्म पत्रिका में यदि शनिदेव इस छठे भाव में विराजमान हो जाएं या इस ट्वेल्थ हाउस में विराजमान हो जाएं, इन दोनों ही स्थितियों में से कोई भी स्थिति यदि निर्मित हो रही है तो इन बहन के साथ में ही दुर्भाग्यवश वो घटना जरूर होती है जिसको कि हम प्रथम संतान का गर्भपात कह रहे हैं बार बार। साथियों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वृश्चिक लग्न की जन्म पत्रिका के बारे में। यदि किसी बहन की वृश्चिक लग्न की जन्म पत्रिका है तो पंचमेश हो गए स्वयं गुरुदेव, और गुरुदेव यदि इस छठे भाव में विराजमान है, रोग ऋण और रिपु का ये भाव होता है, या फिर अपनी शत्रु राशि में यहां पर ट्वेल्थ हाउस में विराजमान है, तो संतान का कारक है गुरुदेव, संतान का आशीर्वाद देता है, नैसर्गिक कारक है, लेकिन इन परिस्थितियों में वो प्रथम गर्भपात का कारण अवश्य बन जाता है, जो कि एक दुखद बात है। तो साथियों बात करते हैं स्वयं गुरुदेव के लग्न धनु लग्न की जन्म पत्रिका के बारे में, और यहां पर भी अपवाद जो है वो जरूर घटित होगा। यदि मंगल देव, चूंकि मंगल देव यहां पर आशीर्वाद देंगे आपको किसका, संतान का, लेकिन यदि मंगलदेव की परिस्थिति यह है कि वो यहां पर विराजमान हो गए इस छठे भाव में, या फिर वो स्वराशि के होकर के वृश्चिक के यहां पर विराजमान हो जाएं, तो वो गर्भपात प्रथम बार में इनको अवश्य देते हैं, लेकिन यहां पर पुनः वही बात विपरीत राजयोग वाली जो है वो घटित होगी। नियमित दर्शक तो मेरे जानते हैं, लेकिन जो नवीन दर्शक हैं उनके लिए हम बताते चलें कि विपरीत राजयोग की स्थिति उसे कहते हैं जब छठे, आठवें या बारहवें भाव का स्वामी स्वयं इनमें से ही कहीं छठे, आठवें, बारहवें में ही विद्यमान हो और साथ ही कुंडली में जो लग्नेश है वो बलशाली हो। तो यदि गुरुदेव जो कि लग्नेश है इस जन्म पत्रिका में वो बलशाली है, डिग्री वाइज उनका बल अच्छा है और मंगल की ये स्थिति है, तब फिर वो बात यहां पर लागू नहीं होगी जो गर्भपात की हम बात कर रहे हैं। तो साथियों आगे बढ़ते हुए बात करते हैं मकर लग्न की जन्म पत्रिका के बारे में। ये 10 नंबर से प्रारंभ हो रही है। 10 नंबर का ये अंक यहां पर देखिए कि आप लिखा हुआ है अपने लग्न भाव में ही। तो इस मकर लग्न की जन्म पत्रिका में जो शुक्रदेव हैं वो शुक्रदेव कारक हैं प्रथम संतान के। तो शुक्रदेव यदि इस छठे भाव में जाकर के विराजमान हो जाएं या इस ट्वेल्थ हाउस में अपने शत्रु गुरुदेव की राशि में विराजमान हो जाएं तो इनको भी वही समस्या अवश्य आएगी, प्रथम जो गर्भ है उसका पात होने की समस्या। साथियों आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कुंभ लग्न की जन्म पत्रिका के बारे में। और ये रही कुंभ लग्न की जन्म पत्रिका, 11 नंबर से ही प्रारंभ हो रही है। और कुंभ लग्न में जो पंचमेश है वो बुध देव बनते हैं और बुध देव यदि जन्म पत्रिका के इस छठे भाव में विराजमान हो जाएं या इस ट्वेल्थ हाउस में अपनी मित्र राशि में विराजमान हो जाएं, ये प्रथम गर्भपात अवश्य देंगे। लेकिन यहां पर वही विपरीत राजयोग वाली स्थिति जिसकी मैं दो बार यहां पर चर्चा कर चुका हूं, छठे, आठवें और बारहवें भाव का स्वामी, क्योंकि ये आठवें भाव का स्वामी बुधदेव है और यदि वो छठे या बारहवें में बैठा है और साथ ही शनिदेव इस जन्म पत्रिका में अच्छी पोजीशन में है, शक्तिशाली स्थिति में है, तो विपरीत राजयोग की स्थिति यहां पर घटित होती है और फिर आपको चिंता की कोई बात नहीं है। साथियों बात करते हैं हम मीन लग्न की जन्म पत्रिका के बारे में, जो कि गुरुदेव का लग्न है। यदि इस जन्म पत्रिका में चंद्रमा जो कि पंचमेश है, यदि इस छठे भाव में आकर के विराजमान हो जाते हैं या इस ट्वेल्थ हाउस में आकर के विराजमान हो जाते हैं, इन दोनों ही परिस्थितियों में वो इस बहन को अपनी दशा अंतर्दशा चाहे हो ना हो, प्रथम संतान जो इनके गर्भ में आएगा वो गर्भपात का शिकार अवश्य हो जाता है। अब यहां पर दो एक बातें जो है वो हमें जरूर समझने वाली है कि यदि कुंडली हम ठीक से मिलान करके विवाह संपन्न करते हैं, कुंडली मिलान का पर्पस यही है ना कि हमारी संतान को लेकर के जो कॉम्पिटिबिलिटी है वो है या नहीं। तो यदि कुंडली ठीक से मिलाई गई है और इसके साथ ही गुण जो मिलान है उसको तरजीह न देकर के ग्रहों के मिलान को तरजीह दी गई है, भावों के मिलान को तरजीह दी गई है, तो निश्चित तौर पर इस प्रकार की स्थितियां नहीं आती हैं। और यदि इस प्रकार की कोई स्थितियां आती भी है तो पंचमेश से संबंधित या महा जो अभी दशा चल रही है महादशा, उससे संबंधित हम मंत्र जाप यदि करते हैं तो इसमें रिलीफ सुनिश्चित तौर पर मिलता है, पर समय रहते हमारा चेतना जो है वो आवश्यक होता है।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।
तो आइए साथियों, अब बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की तरफ। और पहला ही जो कमेंट है ये विक्की अधिकारी जी ने लिख भेजा है कि इस प्रयोग के दौरान गुरुजी दाढ़ी और मूछें काट सकते हैं क्या? विक्की अधिकारी जी बिल्कुल काट सकते हैं, ऐसा कोई यहां पर बंधन नहीं है। साथियों, अगला कमेंट अमितेश राणा जी का, आपने नमस्कार लिख भेजा है, तो अमितेश जी आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से। और अगला कमेंट अर्चना सिंह जी का है और आपने भी जय श्री कृष्णा लिख भेजा है, तो अर्चना जी आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से आपको भी। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।